Why this phone is best in their segment. Performance तो एकदम नेक्स्ट लेवल का है भाई, एंड Battery Backup भी मुझे काफ़ी अच्छा देखने को लगा है। 30 डेज मैंने इस फोन को काफ़ी अच्छे से डीपली यूज किया। Okay, just I am talking about Vivo T3 Ultra after 30 days. आज मैं शेयर करने वाला हूं एक honest review Vivo T3 Ultra का आफ्टर 30 डेज। 30 दिनों के अंदर में इस फोन में good points and bad points, performance, battery backup and camera quality, software experience, pros and cons, error, bugs सभी यहाँ पर निकल के आ चुके हैं। जितना भी फोन को मैंने यूज करना था अच्छे तरीके से मैंने इस फोन को यूज कर लिया। अब बारी है एक ऑनेस्ट रिव्यू की, क्योंकि जो प्राइस है इस फोन का है 29,000 से स्टार्ट होता है ये फोन एंड इस सेगमेंट में जो स्पेक्स है वो काफ़ी अच्छे क्वालिटी के हैं, बट इस सेगमेंट में इस प्राइस में काफ़ी सारे और भी फ़ोन मिल रहे हैं, बट आपके मन में confusion है, क्वेरीज बहुत ज़्यादा है, T3 Ultra बाय करूं या फिर कोई अदर ब्रांड की तरफ जाना चाहिए सेम प्राइस के हिसाब से। तो आज मैं आपको बताऊंगा इस फोन का reality after 30 days. After 30 days मैं आपके सामने कुछ गुड पॉइंट्स रखता हूं जो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाले हैं। सबसे पहला तो इस फोन के अंदर में जो प्रोसेसर है वो आपको मिलता है डायमेंसिटी 9200 प्लस। तो जो प्रोसेसर है वो काफ़ी कैपेबल है एक अच्छे क्वालिटी का Performance देने के लिए। मैंने इस फोन के ऊपर में वीडियो एडिटिंग किया, रेंडरिंग किया, 4K editing करते वक्त भी यहाँ पर कोई भी ज़्यादा मुझे लैग वैग देखने को नहीं मिल रहा था एंड जो रेंडर करने का स्पीड था वो भी बाकी सारे फ़ोन से काफ़ी मुझे फास्ट देखने को लगा। एंड मल्टीटास्किंग में, हेवी टास्किंग में कोई भी यहाँ पर मुझे दिक्कत नहीं हुआ था। फ़ोन को यूज़ करते टाइम आउटडोर में भी फ़ोन ज़्यादा हीट नहीं कर रहा था। एंड जब मैंने BGMI प्ले किया इस फ़ोन के अंदर में तो स्टार्टिंग में काफ़ी सारे लैग दिख रहे थे जब फ़ोन लॉन्च हुआ था उस टाइम पे, एंड जो Performance था उतना बेटर निकल कर नहीं आ रहा था BGMI के अंदर में। बट रिसेंटली इस फ़ोन के अंदर में दो अपडेट आ चुके हैं अब तक, एंड अपडेट के बाद से नो डाउट जो BGMI में जो फ्रेम स्किप का इशूज था, फ्रेम ड्रॉप कर रहे थे, थोड़े बहुत लैग भी देखने को मिल रहे थे, अब वो इशू मुझे फेस नहीं हुआ। तो BGMI आप आराम से इस फ़ोन के अंदर में रन कर सकते हो। हाँ, बट हार्डकोर Gaming के लिए डिजाइन तो नहीं है, बट अच्छे खासे Gaming भी कर सकते हो और Gaming के दौरान में फ़ोन बिल्कुल भी ओवरहीट नहीं होता है। तो डायमेंसिटी 9200 जो प्लस प्रोसेसर है ये काफ़ी अच्छे हीट कंट्रोल आराम से कर लेता है, Gaming के दौरान भी, हेवी टास्किंग भी एंड आउटडोर में हाई ब्राइटनेस मोड के ऊपर भी। तो इस फोन के अंदर में Heating issues बिल्कुल भी नहीं है, point number one. And point number two, performance भी नेक्स्ट लेवल का है। अब इस फोन के अंदर में मिलता है जो IP68, वो ज़्यादा यूजफुल है आज की रेट में, क्योंकि काफ़ी लोग ट्रैवल करते हैं, while travelling and rainy season में फ़ोन ज़्यादा भीगने के चांसेस रहते हैं। तो आपको यहाँ पर IP68 मिलता है जो काफ़ी अच्छा प्रोटेक्ट करता है आपको फ़ोन को खराब होने से। हालांकि वारंटी बिल्कुल भी नहीं किसी भी ब्रांड के IP68 की, बट मुझे ज़्यादा यूजफुल लगा ये वाला फीचर्स IP68 इस सेगमेंट में 29,000 में। और दूसरी बात यह है कि इस फोन में जो Camera क्वालिटी है वो भी अकॉर्डिंग टू प्राइस काफ़ी अच्छा मुझे देखने को लगा था।
एंड मैंने जब इसका Camera Test किया था ना Vivo V40 के साथ में, तो जो रिजल्ट निकल के आ रहे थे वो काफ़ी इंप्रेसिव था। मुझे बिल्कुल भी लगा नहीं था कि जो क्वालिटी है वो इतना आउटपुट बेटर निकाल के दे पाएगा। V40 के लेवल में Camera क्वालिटी निकल के आ रही। इवन पोर्ट्रेट शॉट में भी काफी अच्छी क्वालिटी मुझे निकाल के दे रहा था ये फोन। अल्ट्रा वाइड थोड़ा सा एवरेज है, बट मेन वाला सेंसर एंड सेल्फी दोनों ही काफी यूजफुल आपको निकाल के देते हैं output. Okay and full day use करने के बाद एक नॉर्मल यूज में एंड थोड़े बहुत Gaming, Camera, Instagram रील्स वगैरह, आपको एक दिन का Battery Backup ये फोन आराम से निकाल के दे रहा है विथ 5G network के साथ में। 5G plus मैं यूज कर रहा हूँ इस फोन के ऊपर में। एंड अगर बहुत ज्यादा Gaming करता हूँ, हेवी टास्किंग करता हूँ, तो आपको दो बार भी चार्ज करने को पड़ सकते हैं। बट फोन का Battery Backup फोन के हिसाब से मुझे काफी अच्छा देखने को लगा है। बैटरी ज्यादा ड्रेन नहीं करता है किसी भी सिनेरियो में। एंड यहाँ पर जो सबसे अच्छी बात यह है कि जो बैटरी का एमएच है वो आपको मिलता है 5500 mAh की बैटरी, तो Battery Backup से कोई भी कंसर्न देखने को नहीं मिलने वाला है। और जब मैं फोन को यूज कर रहा था ना जियो के सिम के साथ में 5G प्लस के साथ में, तो यहाँ पर कोई भी नेटवर्क ड्रॉप इशूज, पिंग का इशूज, कनेक्टिविटी का इशूज मुझे फेस नहीं हुआ इस फोन के अंदर में। इवन काफी सारे वीवो के फोन आते हैं जहाँ पे नेटवर्क इशूज होता है, बट इस फोन के अंदर में मुझे ऐसा कोई इशूज फेस नहीं हुआ 5G प्लस पे एंड 4G के ऊपर भी। तो इस फोन में जो 5-6 जो गुड पॉइंट्स जो मुझे काफी यूजफुल लगा फोन को डे टू डे लाइफ में यूज करते वक्त। ओके, बट इस फोन के अंदर में ना बैड पॉइंट्स मुझे देखने को लगे हैं। अब देखो सबसे बड़ा कंसर्न ये है कि जो स्पीकर क्वालिटी इस फोन का वो आपको एवरेज देखने को मिलता है। अब इस फोन में डुअल स्टीरियो स्पीकर है, बट स्टिल जो लाउडनेस है वो आपको उतना बेटर देखने को नहीं मिलेगा। डॉल्बी एटमॉस भी देखने को नहीं मिलता है। बट एक बार के लिए प्राइस के हिसाब से मैं थोड़ा सा इग्नोर कर सकता हूँ, प्राइस ज्यादा नहीं है, 28,000 है। इस प्राइस पे पहली बार वीवो ने डुअल स्पीकर दिया है अपने फोन के अंदर में। एंड वीवो के अंदर में जो सबसे ज्यादा इशू होता है वो है भाई सॉफ्ट एक्सपीरियंस, क्योंकि वीवो का सॉफ्ट एक्सपीरियंस टी सीरीज हो, वी सीरीज हो या फिर एक्स सीरीज हो, लगभग लगभग सेम देखने को मिलता है, क्योंकि बहुत सारे एरर, बहुत सारे बग्स आते हैं। तो इस फोन के अंदर भी सॉफ्टवेयर मुझे एक दो बग्स देखने को लगे, जैसा कि ड्रॉअर मोड में कभी-कभी एप्लीकेशन शो ही नहीं होता है, ड्रॉअर मोड काम ही नहीं करता है कभी-कभार। जब मैं फोन को रीसेट करता हूँ तो वहाँ पे मुझे फिर जाकर के वो ड्रॉअर मोड शो होता है, तो थोड़ा सा बग्स है कभी कभार। और Camera भी कभी कभार एक दो बार लैग कर जाता है। बाकी का ऐसा कोई इशूज नहीं है। स्क्रॉल अप स्क्रॉल डाउन करते वक्त फोन स्मूथ फील होता है। एंड डे लाइट में यूज करते वक्त आउटडोर में जो ब्राइटनेस लेवल है वो भी काफी अच्छा मुझे देखने को लगा है। अगर सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस पे फोन अगर थोड़ा सा वर्क कर ले तो फोन काफी अच्छा निकल के आएगा। इवन इस फोन के ऊपर क्या वीवो के एक्स सीरीज के ऊपर भी आपको यही हाल देखने को मिलता है, worst software experience with Funtouch OS 14। क्योंकि किसी भी फोन को लॉन्ग टर्म यूज करने के लिए ना सॉफ्ट एक्सपीरियंस ही बहुत इंपॉर्टेंट चीज है भाई, इसी पे सारा खेल है। अगर सॉफ्टवेयर बेकार तो फोन बेकार। बाकी का मुझे इस फोन में ऐसा कुछ इश्यूज देखने को लगा नहीं है, फोन काफी फास्ट है। अगर आपको ये फोन बाय करना 28 29,000 में तो आप आराम से ये फोन बाय कर सकते हो। 28,000 में Performance फोन मुझे काफी से देखने को लगा है, Gaming के लिए, वीडियो एडिटिंग के लिए, रेंडरिंग के लिए, हेवी टास्किंग के लिए आप आराम से इस फोन को बाय कर सकते हो। एंड इस फोन के ऊपर मैं आने वाले दिन में मैं काफी सारे Camera कंपेरिजन, काफी सारे हेवी टेस्ट में लेके आऊंगा, काफी सारे फोन के साथ में कंपेरिजन लेके आऊंगा। तो आप उसके लिए चैनल को कर लेना सब्सक्राइब एंड फटाफट से बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना। एंड कुछ भी queries है तो you can DM me on Instagram. Okay, आज के लिए इतना ही काफी। Thank you so much guys, take care.